भारत माता की भारत माता की जौन महोबा की धरा में आलहा उदल और वीर चंदलों की वीरता कण कण में समाई है वा महोबा के वासियन को हमा कोटी कोटी प्रणाम पोचे उत्रप्रदेश के राजपाल श्रीबंती आनंदी बेन पटेल यूपी के लोग प्रिय कर्म योगी मुख मंत्री योगी आदित्यनाज जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी गजेदर सी सेखावज जी यूपी सरकार में मंत्री डाक्टर महेंद्र सी जी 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 एस दर्मेश जी संसद में मेरे साथी आरके सिंग पटेल जी श्री पुषपेंद्र सी जी यूपी विदान परिशद और विदान सभाय के साथी श्री स्वतंत्र देव सी जी श्री राकेज गोश्वामी जी अन्य जनप्रतिनी दिगन और यहां पधारे मेरे प्यारे भाई और बहनों महोबा की एतियाहाचिक धर्ती पर आकर एक अलग ही अनुभूती होती है इस समय देश की आजहादी और राष्ट निर्माण में जन जातिय साथियों के योगदान को समर्पीत जन जातिय गवरव सप्ता भी मना रहा है इस समय पर वीर आलहा और उदल की पुन्य भूमी पर आना यह मेरे लिए बहुत बड़ा सवभाग्या है गुलामी के उस दोर में भारत ने एक नई चेतना जगाने वाले गुरु नानक देव जी का आज प्रकाश पर्व भी है मैं देश और दुनिया के लोगों को गुरु परपकी भी अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूं आज ही भारत की वीर बेटी बुंदेल खन की शान दिरांगना रानी लक्ष्पी बाई की जेनती भी है इस कारकम के बाद मैं जासी भी जाओंगा डिफेंस का एक बहुत बड़ा कारकम बहार चल रहा है भाई और भेनों बीते साथ सालों में हम कैसे सरकार को दिल्ली के बंद कमरों से निकाल कर देश के कोने कोने में लाए है महोबा ये इसका साक्षाद गवा है ये धरती ऐसी योजनाओं ऐसे फसकलों की साक्षी रही है जिनोंने देश की गरी माताओ बैनों बेटियों के जीवन में बड़े और सार्थक बदलाव किये हैं कुछ महिने पहले ही यहां से पुरे देश के लिए उजवगा योजना के दूसरे चरण की शुरुवात की गई मुझे आद है कुछ साल पहले मैंने महोबा से ही देश की करोडों मुस्लिम बेहनों को और उनमस्लिम बेहनों को वादा किया था कि मैं मुस्लिम बेहनों को तीन तलाग की परेशानी से मुक्ति दिला कर रहूँगा महोबा में किया वो वाइदा पूरा हो चुका है भाई और बेहनों अब आज मैं यहां बुंदेल खंडी बेहनों और मेरे प्यारे किसान भाई और बेहनों को बहुत बड़ी सौगास सौपने आया हूँ आज अर्जुन सहायक परियोजना रतवली बांद परियोजना भावनी बांद परियोजना और मजगाव चिली स्पिकलर सिंचाई परियोजना का लोकारपन करने का मुझे सौभाग्य मिला है तीन हजार करोड रुपे से अधिक की लागत से बनी इन परियोजनाओं से महोबा के लोगों के साथ ही हमिरपूर, बांदा और ललितपूर जिले के भी लाखों लोगों को लाखों किसान परिवारों को लाब होगा इन से चार लाख से अधिक लोगों को पीने का शुद्ध पानी भी मिलेगा पीडियों से जिस पानी का इंतजार था वो इंतजार आज समाप तो होने जा रहा है साथियों आपका उत्सा मेरे सराँखों पर आपका प्यार मेरे लिए बहुत कुछ है लेकिन मेरा आपसे मेरी प्रार्थना है देखिया आगे जगा नहीं है आप आगे मतानिक कोशिश करिए और वहाँ भी थोड़ा शांती रखिए साथियों गुरु नानक देवजी ने कहा है पहला पानी जियो है जित हरिया सब कोई यानि पानी को हमेशा प्रात्विक्ता देनी चाहिए क्योंकि पानी से ही सारी स्रुष्टी को जीवन मिलता है महोबा सहीत ये पूरा क्षेत्र तो सैंकडों वर्स पहले जल समुरक्षन और जल प्रबंधक का एक उत्तम मोडल हुआ करता था बुंदेल परिहार और चंदेल राजाओं के काल में या तालो तलाबों पर जो काम हुआ वो आज भी जल समुरक्षन का एक बहत्रीन उदाहारण है सिंद्र, बेतवा, दसान, केन और नर्वड़ा जैसी नदियों के पानी ने बुंदेल खंड को समुरुद्धी भी दी, प्रसीद्धी भी दी यही चित्रकूट, यही बुंदेल खंड है जिसने बनवास में भी प्रभुराम का साथ दिया यहां की बनसंपदा ने भी उन्हें आशिरवाद दिया लेकिन साथियों सवाल ये कि समय के साथ यही छेत्र पानी की चनोतियां और पलायन का केंद्र कैसे बन गया क्यों इस छेत्र में लोग अपनी बेटी को ब्याहने से कतराने लगे क्यों यहां की बेटियां पानी वाले खेत्र में शादी की कामना करने लगी इन सवालों के जबाब महोबा के लोग बुंदेल खन के लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं दिल्ली और उत्तर प्रदेश में लंबे समय तक सासन करने वालों ने बारी बारी से इस छेत्र को उजाडने में कोई कसर नहीं छोड़ी यहां के जंगलों को यहां के संसाधनों को कैसे माफिया के हवाले किया गया यह किसी से छिपा नहीं है और अब देखिए जब इनी माफियाओं पर यूपी में बुल्डोजर चल रहा है तो कुछ लोग हाय तोबा मचा रहें यह लोग कितनी भी तोबा मचा लें यूपी के विकास के काम बुंदेल खंड के विकास के काम रुकने वाले नहीं है साथियों इन लोगों ने बुंदेल खंड के साथ जैसा बरताव किया उसे यहां के लोग कभी भी भुल नहीं सकते नलकूप हैंडपम की बाते तो बहुत हुई लेकिन पहले की सरकारों ने इन नहीं बताया कि भुजल के अभाव में उससे पानी के से आएगा ताल तलया के नाम पर फीते बहुत काटे लेकिन हुआ क्या मुझसे बहतर आप जानते हैं बांधों तालाबों के नाम पर खुदाई की योजनाओं में कमिशन सूखा राहत में गोटा ले बुंदेल खंड को लूट कर पहले की सरकार चलाने वालों ने अपने परिवार का भला किया आपका परिवार बुंद बुंद के लिए तरस्ता रहे इससे उनको कोई सरोकार नहीं रहा भाईयों और बहनों इन्होंने कैसे काम किया इसका एक उधारन ये अरजुन सहायक परियोजना है वर्षों तक ये परियोजना लटकी रही अधूरी पड़ी रही 2014 के बाद जब मैंने देश में ऐसी लटकी हुई परियोजना है ऐसी लटकी हुई सिच्चा योजनाओं का रिकॉर्ड मंगवाना शुरू किया यहां सिच्चाई परियोजनाओं का पूरा करने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई 2017 में योगी जी की सरकार बनने के बाद आखिर कार इस परियोजना पर काम की गति बढ़ाई गई और आज यह परियोजना आपको बुन्देल खंड के लोगों को समर्पीत है दसकों तक बुन्देल खंड के लोगों ने लूटने वाली सरकारे देखी है पहली बार बुन्देल खंड के लोग यहां के विकास के लिए काम करने वाली सरकार देख रहे हैं कि बुन्देल खंड के मेरे भाईयों भेनों कि इस कटू सत्य को कोई भुला नहीं सकता है कि वो कि उत्तर पदेश को लूट कर नहीं ठकते थे और हम काम करते करते नहीं ठकते हैं साथियों किसानों को हमेशा समस्याओं में उल्जाए रखना ही कुछ राजनितिक दलों का आधार रहा है यह समस्याओं की राजनिति करते हैं और हम समाधान की राष्ट नीति करते हैं केन बेतवा लिंक का समाधान भी हमारी ही सरकार ने निकाला है सभी पक्षों से समवाध करके रास्ता निकाला है केन बेतवा लिंक से भी भविश्य में यहां के लाखों किसानों को लाभ होने वाला है योगी जी की सरकार ने बीते साड़े चार साल के दोरान मुंदेल खंड में पानी की अनेकों परियोजनाओं पर काम शुरू करवाया है आज मजगाव चिल्ली स्प्रिंकलर योजना जैसी आधुनिक टेकनिक का लोकारपन सिज्जाई में आ रही आधुनिक्ता को दिखाता है साथियों मैं जिस गुजरात से आता हूँ वहां की जमीनी हकीतर जो पहले के गुजरात के हाल थे वो परिस्तितियां बुंदेल खंड से जराबी अलग नहीं थी और इसलिए मैं आपकी परेशानियों को समझता हूँ आपकी तकलिप को समझता हूँ मान मर्दा के आशिरवात से सरदार सरोवर बांद के आशिरवात से आज गुजरात में कच्छता ग्रेगिस्तान में भी पानी पहुंच रहा है जैसी सफलता हमने गुजरात में पाई वैसी ही सफलता बुंदेल खंड में पाने के लिए हम दिन रात जुटे हुए है बाईयों बैनों जैसे बुंदेल खंड में से पलायन होता है न मेरे गुजरात में भी कच्छ में लगातार पलायन होता था देश में जनसंगया बढ़ती थी कच्छ जिले में जनसंगया कम होती जाती थी लोग कच्छ छोड़ छोड़ के चले जाते थे लेकिन जब मुझे सेवा करने का मोका मिला आज कच्छ हिंदुस्तान के जो प्रमुख जीलें हैं तेज गती से आगे बढ़ने वाले उन तेज गती से आगे बढ़ने वाले जीलों में कच्छ हो गया है कि उत्तर प्रदेश के भी कई लाकों के मेरे भाई बेन अपना भाग कच्छ में आकर के आजमा रहे हैं और कच्छ के मेरे अनुभव से कहता हूं हम बुंदेल खन को भी फिर से वो ताकत दे सकते हैं फिर से नई जिन्दगी दे सकते हैं यहां की माता और बेहनों की सबसे बड़ी मुश्किल को दूर करने के लिए बुंदेल खन में जल, जीवशन, मिशन के तहद भी तेजी से काम हो रहा है बुंदेल, खन्ड और साथ-साथ बिंद्या चल में पाईप से हर घर में पानी पहुचे इसके लिए विशेस अभियान चलाया जा रहा है भाई और बेहनों परिवार बादियों की सरकानों ने दसकों तक यूपी के अधिकतर गाउं को प्यासा रखा कर्म योगियों की सरकारों ने सिर्फ दो साल के बीतर ही तीस लाग परिवारों को यूपी में नल से जल दिया है परिवार बादियों की सरकारों ने बच्चों को बेटियों को स्कूलों में अलग सोचा ले पीने की पानी की सुविदाओं से बंचित रखा कर्म योगियों की डबल इंजिन की सरकार ने बेटियों के लिए स्कूल में अलग टॉइलेट भी बनाए और यूपी के एक लाग से अधिक स्कूलों हजारों आंगनवाडी केंद्रों तक नल से जल भी पहुचाया जब गरीब का कल्यान ही सर्वोच्च प्रात्विक्ता हो तो ये ऐसे ही काम होता है इतनी तेजी से काम होता है बाई और बेनों हमारी सरकार ने बीज से लेकर बाजार तक हर स्थर पर किसानों के हित में भी कदम उठाए है बीते साथ सालों में साड़े सोला से सोला सो से अधिक अच्छी क्वालिटी के बीज तैयार किये गए है जिन में से अनेक भीज कम पानी में अधिक पैदावर देते हैं आज बुंदेल खंड की मिट्टी के अनुकुल मोटे अनाच दलहन और तिलहन पर सरकार विशयत फोकस कर रही है बीते सालों में दलहन और तिलहन की रिकॉर्ड खरिदी की गई है हाल में सरसों मसूर जैसी अनेक दालों के लिए चार सो रूपिये प्रती क्विंटल तक MSP बढ़ाया गया है भारत खाने के तेल में आत्म निर्भर बने खाने का तेल विदेश से आयाद करने के लिए जो हर वर्ष हम असी हजार करोड रूपिये विदेश भेजते हैं वो असी हजार करोड किसानों के पात जाएं आपको मिले देश के किसानों को मिले इसके लिए राश्त्रियम मिशन चुरू किया गया है इसे पुंदेलखन के किसानों को भी बह acred मिलने वाली है भाई य और बहनों परिवारबादियों की सरकारे किसानों को सिर्फ अभाव में रखना चाहती थी वो किसानों के नाम से गोशनाय करते थे लेकिन किसान तक पाई भी नहीं पहुचती थी जब कि पी-एम किसान सम्मान निदी से हमने अब तक एक लाग बासट हजार करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक खातों में बेजे हैं यह पूरी रकम हर किसान परिवार तक पहुची है परिवार वादियों ने तो छोटे किसानों पशुपालकों को किसान क्रेडिट कार्ड की सुभिदा से भी वंचित रखा था हमारी सरकार ने छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड की सुभिदा से भी जोडने का काम किया है भाई और बहनों हम बुंदेल खंट से पलायन को रोकने के लिए इस छेत्र को रोजगार में आत्मंदिर भर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है बुंदेल खंट एक्सप्रेस यह बुंदेल खंट एक्सप्रेस वे और यूपी डिफेंस कोरिडोर भी इसका एक बहुत बड़ा प्रमाण है आने वाले समय में यहां सेंकड़ो उद्योग लगेंगे युवाओं को यहीं रोजगार मिलेगा अब इन इन इलाकों की किस्मत शिरिपेक महत्सब की महताज नहीं रहेगी यहीं नहीं इस खेत्र के पास इतिहास आस्था संस्कृति और प्रकृति का जो खजाना है वो भी रोजगार का बहुत बड़ा माद्यम बनता जा रहा है यह खेत्र तिर्थों का खेत्र है इस्थान को गुरु गोरग नाज्जी का अशिरवाद मिला हुआ है रहिला सागर सुर्य मंदीर हो मा पितामबरा शक्ति पीठ हो चित्रकृत का मंदीर हो सोनागिरी तीर्थ हो यहां क्या नहीं है बुंदेली भाषा काव्य साहित्य गीत संगीत और महो बाकी शान देशावरी पान इनसे कौन आकर्षित नहीं होगा रामा एंड सर्कीट योजना के तहट यहां के अनेक तिर्थों को विक्षित किया जा रहा है बाई और बेहनों ऐसे ही अनेक कारकमों से डबल इंजिन की सरकार इस दसक को बुंदेल खनका उत्तर प्रदेश का दसक बनाने में जूटी है इस डबल इंजिन को आपके आशिरवाद की शक्ति मिलती रहेगी इसी विश्वास के साथ मैं आप सब की इजाज़त लेकर के यहां से अब जांसी के कारकम के लिए रवाना होने वाला हूँ आप इतनी बड़ी तादाज में आ करके हम सब को आशिरवाद दिये इसके लिए मैं रिज़ेश से आपका बहुत बहुत आबारी हो मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 भारत बहुत धन्यवाद